तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं INDIAN Air Force की, जो कि यहाँ पे INDIAN Air Force से ग्रुप सी की जो वैकेंसी जारी की गई थी, जिसका जो एडवर्टाइजमेंट नंबर है जीरो फोर स्लैश दो हज़ार बाईस स्लैश टी आर का जो नोटिफिकेशन जारी किया गया था एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में। तो इस वीडियो में आप लोग बताऊंगा कैसे आप इसका ऑफलाइन फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। फॉर्म फिलअप करने के बाद कौन-कौन से आपको डॉक्यूमेंट लगाना होगा, कैसे आपको सेंड करना होगा, कंप्लीट जानकारी मैं आप लोगों को इस वीडियो में देने वाला हूं। तो इस वीडियो को बिना स्किप करते हुए लास्ट तक देखिएगा। और अभी यहाँ पे INDIAN Air Force से एक और वैकेंसी जारी की गई ग्रुप सी से ही, जो कि यहाँ पे उसका एडवर्टाइजमेंट नंबर जीरो फाइव स्लैश दो हज़ार बाईस स्लैश टी आर अलग नोटिफिकेशन है। अगर आप उस वीडियो को नहीं देखे हुए हैं तो उस वीडियो के लिए आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जा कर के चेक कर सकते हैं, वहाँ पे मैंने लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे आप जा कर के चेक कर लेंगे कितनी वैकेंसी जारी की गई है और कितना क्वालिफिकेशन होगा, तो आप इसमें फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और इसमें यहाँ पे आपको फॉर्म फिलअप करने के लिए कोई भी फीस नहीं देना होगा। तो INDIAN Air Force का एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करने के लिए आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट नौकरी न्यू डॉट इन पर जा सकते हैं, वहाँ पे आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा। या तो आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन को भी चेक कर सकते हैं, वहाँ से भी आप एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड कर लेंगे। और एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करने के बाद कुछ ऐसा आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा, जिसमें कि सबसे पहले एप्लीकेशन फॉर्म में दिया गया है पोस्ट नेम आपको देने के लिए। तो जिस भी पोस्ट के लिए आप इसे फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं आपको इसमें पोस्ट नेम देना होगा। और इसके बाद यहाँ पे आपको दिया गया है यूनिट का नेम आपको देने के लिए, यानी जिस भी एयरफोर्स स्टेशन में फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं आपको नोटिफिकेशन से चेक करना होगा। जिस भी एयरफोर्स स्टेशन में फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं उसी यूनिट का नेम यहाँ पे आपको देना होगा और उसी यूनिट पे आपको फॉर्म को फिलअप करके सेंड करना होगा। यानी जो यहाँ पे एयरफोर्स स्टेशन का नाम फिलअप करेंगे उसी एड्रेस पे आपको फॉर्म को भी फिलअप करके सेंड करना होगा। तो आपको नोटिफिकेशन से चेक कर लेना होगा। और इसके बाद फिर से यहाँ पे आपको पोस्ट नेम देना होगा जिस भी पोस्ट के लिए आवेदन करते हैं। और इसके बाद आपको यहाँ पे अपना फुल नेम देना होगा। इसके बाद नीचे आपको फादर का फुल नेम देना होगा। और इसके बाद नीचे यहाँ पे आपको जो आपका डेट ऑफ बर्थ होगा उसे आपको यहाँ पे देना होगा। और इसके बाद यहाँ पे आपको अपना फोटोग्राफ चिपकाना होगा और उसे आपको अटेस्टेड करना होगा, यानी फ़ोटो के ऊपर क्रॉस सिग्नेचर कर लेना होगा। और इसके बाद नीचे यहाँ पे दिया गया एप्लीकेशन फॉर्म के लास्ट डेट से आपको अपना एज कैलकुलेट करना होगा। और कैलकुलेट करने के बाद ईयर, मंथ और डे में जो आपका एज आएगा उसे आपको यहाँ पे देना होगा। और इसके बाद नेक्स्ट में यहाँ पे आपको दिया गया एड्रेस फिलअप करने के लिए, जो कि यहाँ पे आपको अपना कोरस्पोंडेंट एड्रेस फिलअप करना होगा, यानी जो आपका पताचार का पता है, अस्थायी पता है, उसे आपको फिलअप करना होगा। जिसमें कि सबसे पहले आपको दिया गया हाउस नंबर, स्ट्रीट या विलेज का नेम यहाँ पे आपको देने के लिए। इसके बाद नीचे आपको पोस्ट ऑफिस का नेम देना होगा।
इसके बाद आपको डिस्ट्रिक्ट का नेम देना होगा, स्टेट नेम देना होगा और जो आपका एरिया पिन कोड होगा उसे आपको फिलअप कर लेना होगा। और फिलअप करने के बाद इसके बाद आपको दिया गया इसमें परमानेंट एड्रेस आपको फिलअप करने के लिए, यानी जो आपका अस्थायी पता है उसे फिलअप करने के लिए दिया गया है। और उसमें भी आपको सेमी फिलअप करना होगा, जो कि सबसे पहले यहाँ पे दिया गया है हाउस नंबर, स्ट्रीट या विलेज देने के लिए। इसके बाद आपको पोस्ट ऑफिस का नेम देने के लिए, डिस्ट्रिक्ट का नेम देने के लिए, स्टेट नेम और इसके बाद जो आपका एरिया पिन कोड है उसे यहाँ पे देने के लिए दिया गया है। तो जैसे अपना कोरस्पोंडेंट एड्रेस फिलअप किए हुए हैं वैसे आपको अपना परमानेंट एड्रेस भी फिलअप कर लेना होगा। और इसके बाद यहाँ पे आपको दिया गया कास्ट कैटेगरी आपको देने के लिए, तो जो भी आपकी कैटेगरी होगी जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी, आपको अपना कैटेगरी इसमें देना होगा। अगर आप इसमें एससी, एसटी या ओबीसी कैंडिडेट होंगे तो जो आपका कैटेगरी सर्टिफिकेट होगा यानी जो आपका कास्ट सर्टिफिकेट होगा उसे आपको यहाँ पे लगाना होगा एप्लीकेशन फॉर्म के साथ। और इसके बाद जो भी आपका क्वालिफिकेशन होगा, मैट्रिकुलेशन, इंटरमीडिएट, यहाँ पे आपको अपना क्वालिफिकेशन देना होगा और उसका मार्कशीट और सर्टिफिकेट एप्लीकेशन फॉर्म के साथ अटैच भी करना होगा। और इसके बाद यहाँ पे दिया गया अगर आपके पास कोई पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस होगा तो यहाँ पे आप डिटेल को दे सकते हैं। और इसके बाद नीचे आपको फिर से यहाँ पे अपना कैटेगरी यहाँ पे देना होगा, जो आपकी कैटेगरी होगी उसे आपको देना होगा। और इसके बाद नीचे यहाँ पे दिया गया अगर आपके पास कोई टेक्निकल ट्रेनिंग या टेक्निकल एक्सपीरियंस होगा तो उसका टेल यहाँ पे आप दे सकते हैं, नहीं होगा इसे आप ब्लैंक छोड़ देंगे। और इसके बाद यहाँ पे आपको दिया गया डोमिसाइल स्टेट आपको देने के लिए, तो यहाँ पे आपको स्टेट का नेम देना होगा, जिस भी स्टेट के आप कैंडिडेट होंगे स्टेट नेम देना होगा। और इसके बाद नीचे यहाँ पे दिया गया अगर आपका एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में रजिस्ट्रेशन होगा यानी आपका रोजगार कार्यालय में रजिस्ट्रेशन होगा तो यहाँ पे आपको यस पे टिक करके जो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर होगा और जिस भी रोजगार कार्यालय से आपका रजिस्ट्रेशन होगा उसका नेम यहाँ पे आपको सामने देना होगा। अगर आपका रजिस्ट्रेशन नहीं होगा तो यहाँ पे आपको नो पे टिक कर लेना होगा। और इसके बाद आप नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको डेट देना होगा जिस भी डेट में आप फॉर्म फिलअप करते हैं। और इसके बाद यहाँ पे आपको अपना सिग्नेचर इसमें करना होगा। और इसके बाद नीचे यहाँ पे ऑफिस रिकॉर्ड के लिए दिया गया तो इसमें आपको कोई भी डिटेल फिलअप नहीं करना होगा। और इसके बाद नीचे यहाँ पे एक्नॉलेजमेंट कार्ड दिया गया जो कि आपका एडमिट कार्ड है, जिसमें कि यहाँ पे आपको ऊपर पोस्ट नेम देना होगा, नीचे आपको अपना नेम, इसके नीचे आपको फादर का नेम देना होगा। और इसके बाद नीचे यहाँ पे आपको कोरस्पोंडेंट एड्रेस जो फिलअप किए हुए हैं वहीं से हम यहाँ पे आपको एड्रेस इसमें फिलअप करना होगा। और फिलअप करने के बाद इसके बाद यहाँ पे आपको अपना फोटोग्राफ चिपकाना होगा और इसे आपको अटेस्टेड करना होगा। यानी जैसे एप्लीकेशन फॉर्म पे फोटो चिपका करके अटेस्टेड किए हुए हैं वैसे आपको यहाँ पे एडमिट कार्ड पर भी यहाँ पे आपको फोटो चिपका करके उसे आपको अटेस्टेड करना होगा। तो आपको कंप्लीट जानकारी मिल गई होगी कैसे यहाँ पे आपको फॉर्म फिलअप करना होगा। और इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं कौन कौन से आपको इसमें डॉक्यूमेंट लगाना होगा। तो जो भी आपको डॉक्यूमेंट लगाना होगा उसके लिए मैंने यहाँ पे डॉक्यूमेंट का लिस्ट बनाया हुआ है और इसका जो पीडीएफ है आप लोगों को Telegram Channel मिल जाएगा, वहाँ से जा कर के आप डॉक्यूमेंट लिस्ट का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले देख लेंगे जो कि यहाँ पे जो नोटिफिकेशन जारी किया गया एयरफोर्स का जीरो फोर स्लैश दो हज़ार बाईस स्लैश टी आर का नोटिफिकेशन यहाँ पे दिया गया है और उसी के लिए मैंने यहाँ पे फॉर्म फिलअप करने के लिए वीडियो बनाया हुआ है। और इसमें जो आपको डॉक्यूमेंट लगाना होगा, सबसे पहले जो आपका बर्थ सर्टिफिकेट यानी जो जन्म प्रमाण पत्र होगा उसे आपको लगाना होगा। अगर आपका जन्म प्रमाण पत्र नहीं बना होगा तो उसके स्थान पे आप टेंथ का सर्टिफिकेट लगा सकते हैं। इसके बाद आपको अपना एजुकेशन क्वालिफिकेशन लगाना होगा। जो भी आप क्वालिफिकेशन एप्लीकेशन फॉर्म में दिखाए होंगे, मैट्रिकुलेशन, इंटरमीडिएट, उसका आपको मार्कशीट सर्टिफिकेट लगाना होगा। और इसके बाद जो आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट होगा यानी जो आपका निवास प्रमाण पत्र होगा उसे आप लगाएंगे। इसके बाद आपको दो extra passport size photograph application form के साथ अटैच करना होगा। एक आपको सेल्फ एड्रेस इन्वॉल्व देना होगा जिसपे कि आप दस रुपये का डाक टिकट चिपका करके एप्लीकेशन फॉर्म के साथ सेंड करेंगे। इसके बाद आपको अपना एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट देना होगा। अगर आप एक्सपीरियंस दिखाए होंगे तो, नहीं दिखाए होंगे नहीं लगाएंगे। इसके बाद अगर आप पीएच कैंडिडेट होंगे यानी आप फिजिकल हैंडीकैप कैंडिडेट हैं और फॉर्म फिलअप करते हैं तो जो आपका फिजिकल हैंडीकैप का सर्टिफिकेट होगा उसे आपको लगाना होगा। अगर आप डिस्चार्ज कैंडिडेट होंगे यानी आप भूतपूर्व सैनिक हैं और फॉर्म फिलअप करते हैं तो जो आपका डिस्चार्ज सर्टिफिकेट होगा उसे आपको यहाँ पे लगाना होगा। तो इसमें आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट लिस्ट को चेक करना होगा। जिस भी डॉक्यूमेंट के लिए आप योग्य होंगे वही डॉक्यूमेंट आपको केवल लगाना होगा। और इसमें जो आपको डॉक्यूमेंट लगाना होगा सभी आपको सेल्फ अटेस्टेड यानी सभी डॉक्यूमेंट पे आपको अपना सिग्नेचर करके ये एप्लीकेशन फॉर्म के साथ सेंड करना होगा। और इसमें जो आपको सेंड करना होगा केवल आप इसमें ऑर्डर नहीं पोस्ट करेंगे, यानी आपको केवल यहाँ पे साधारण पोस्ट करना होगा। आप इसमें स्पीड पोस्ट या तो आप रजिस्टर्ड पोस्ट नहीं करेंगे। अगर आप यहाँ पे स्पीड पोस्ट या रजिस्टर्ड पोस्ट करेंगे तो आपका जो फॉर्म होगा रिजेक्ट हो जाएगा। तो केवल आपको यहाँ पे ऑर्डर नहीं पोस्ट ही करना होगा। और इसमें जो लास्ट डेट है फॉर्म को फिलअप करके सेंड करने के लिए आप इसमें सत्रह जुलाई दो हज़ार बाईस तक फॉर्म को फिलअप करके सेंड कर सकते हैं। और इसके बाद बात करते हैं जो आपका एनवलप होगा उस पर आपको एड्रेस को कैसे लिखना होगा। तो सबसे पहले आपको लिखना होगा एनवलप के ऊपर application for the post आप। इसके बाद जिस भी पोस्ट के लिए आवेदन करते हैं, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे कुक के लिए अप्लाई किया है तो कुक यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है। और इसके बाद यहाँ पे कैटेगरी लिखना होगा। एंड कैटेगरी लिखने के बाद जो आपकी कैटेगरी होगी उसे आपको देना होगा। और इसके बाद लिखना होगा अगेंस्ट एडवर्टाइजमेंट नंबर। इसके बाद यहाँ पे आपको जीरो फोर स्लैश दो हज़ार बाईस स्लैश टी आर यहाँ पे आपको एडवर्टाइजमेंट नंबर भी आपको देना होगा। और इसके बाद नीचे आपको टू लिखना होगा और टू लिखने के बाद नीचे आपको जो एप्लीकेशन फॉर्म में यूनिट का नेम दिए हुए हैं वहीं सेम यहाँ पे आपको इसमें फिलअप करना होगा। फिलअप करने के बाद इसके बाद यहाँ पे आपको फॉर्म लिख करके जो आपका एड्रेस होगा उसे यहाँ पे आपको फिलअप कर लेना होगा, जो कि आपको अपना होम एड्रेस इसमें फिलअप करना होगा। और फिलअप करने के बाद इसके बाद जो आपका एक सेल्फ एड्रेस इन्वॉल्व होगा उसके ऊपर आपको टू लिखना होगा। और टू लिखने के बाद इसके बाद नीचे आपको अपना एड्रेस लिखना होगा और यहाँ पे आपको डाक टिकट चिपका करके दस रुपये का डाक टिकट चिपका करके इसके बाद आपको एप्लीकेशन फॉर्म के साथ सेंड कर देना होगा और केवल आपको इसमें आर्डर नहीं पोस्ट करना होगा। आई होप आपको कंप्लीट जानकारी मिल गई होगी कैसे यहाँ पे आपको फॉर्म फिलअप करना है, कौन कौन से आपको डॉक्यूमेंट लगाना है, इनवलप के ऊपर आपको एड्रेस को कैसे लिखना है और कैसे भेजना है, कंप्लीट जानकारी आपको मिल गई होगी। अगर आपका फिर भी कोई डाउट हो तो आप नीचे अकाउंट से कमेंट कर सकते हैं, वहाँ पर मैं आपको जानकारी दे दूँगा। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दीजिए। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।